om shanti. साकार मुरली है 26 तारीख की। बाबा कहते, मीठे बच्चे, शरीर निर्वाह अर्थ कर्म करते हुए बेहद की उन्नति करो। जितना अच्छी रीति बेहद की पढ़ाई पढ़ेंगे उतनी उन्नति होगी। बाबा कहते, शरीर निर्वाह कर्म करते हुए बेहद की उन्नति करो और जितना अच्छी रीति बेहद की पढ़ाई पढ़ेंगे उतनी ही उन्नति भी होती जाएगी। आज का प्रश्न है, तुम बच्चे जो बेहद की पढ़ाई पढ़ रहे हो, इसमें सबसे ऊंच डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट कौन सी है? आज बाबा ने पूछा कि तुम बच्चे जो बेहद की पढ़ाई पढ़ रहे हो, इसमें सबसे ऊंच और डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट कौन सी है? तो कौन सी होगी? तो बाबा ने कहा, इस पढ़ाई में सबसे ऊंची सब्जेक्ट है भाई भाई की दृष्टि पक्की करना। बाप ने ज्ञान का जो तीसरा नेत्र दिया है, उस नेत्र से आत्मा भाई भाई को देखो, जरा भी आंखें धोखा ना दे, किसी भी देहधारी के नाम रूप में बुद्धि ना जाए, बुद्धि में जरा भी विकारी छी छी संकल्प ना चले, यह मेहनत है। इस सब्जेक्ट में पास होने वाले विश्व का मालिक बन जाएंगे। बाबा ने कितनी अच्छी बात कही कि इस पढ़ाई की सबसे ऊंची सब्जेक्ट है भाई भाई की दृष्टि रखना, माना आत्मिक दृष्टि रखना। बाप ने जो ज्ञान का तीसरा नेत्र दिया है, उस नेत्र से ही आत्मा भाई भाई को देखना है। बाबा कहते, जरा भी आंखें धोखा ना दें, किसी भी देहधारी के रूप में अपनी बुद्धि नहीं फंसनी चाहिए। बुद्धि में जरा भी विकारी छी छी संकल्प ना चले, यही मेहनत है। माना इस पढ़ाई में बाबा कहते मुख्य मेहनत यही है। इस सब्जेक्ट में पास होने वाले ही विश्व के मालिक फिर बन जाएंगे। om shanti. बेहद का बाप बैठ बेहद के बच्चों को समझाते, हर एक बात एक हद की होती है, दूसरी बेहद की होती है। जितना समय तुम हद में थे, अब बेहद में हो। तुम्हारी पढ़ाई भी बेहद की है। बेहद की बादशाही के लिए पढ़ाई है, इससे बड़ी पढ़ाई कोई होती नहीं। कौन पढ़ाते हैं? बेहद का बाप भगवान। शरीर निर्वाह अर्थ भी सब कुछ करना है, फिर अपनी उन्नति के लिए भी कुछ करना होता है। बहुत लोग नौकरी करते भी उन्नति के लिए पढ़ते रहते हैं। वहाँ है हद की उन्नति और यहाँ बेहद बाप के पास है बेहद की उन्नति। बाबा कहते हैं हद की और बेहद की दोनों उन्नति करो। बुद्धि से समझते हो हमको बेहद की सच्ची कमाई अब करनी है।
यहाँ तो सब कुछ मिट्टी में मिल जाना है। जितना जितना तुम बेहद की कमाई में जोर भरते जाएंगे तो हद में कमाई की बातें भूलती जाएंगी। सब समझ जाएंगे अब विनाश होना है। विनाश नज़दीक आएगा तो भगवान को भी ढूंढेंगे। विनाश होता है तो जरूर स्थापना करने वाला भी होगा। दुनिया तो यह कुछ भी नहीं जानती। तुम प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारियां भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार पढ़ाई पढ़ रहे हो। हॉस्टल में वह स्टूडेंट रहते हैं जो पढ़ते हैं, परंतु यह हॉस्टल तो न्यारी है। इस हॉस्टल में तो कई ऐसे ही रहते हैं जो शुरू में चले आए वह रह गए। बाबा कहते इस हॉस्टल में कोई शुरू से आए वो ऐसे ही रह रहे हैं, ऐसे ही आ गए, वैरायटी आ गए, ऐसे नहीं सब अच्छे आए। छोटे छोटे बच्चे भी तुम ले आए। जब साकार बाबा के टाइम की बाबा बात कर रहे हैं, तुम बच्चों को भी संभालते थे, फिर उसमें कितने चले गए। बाबा कहते हैं बगीचे में फूल भी देखो, पक्षी भी देखो, कैसे टिकलू टिकलू करते हैं। यह मनुष्य सृष्टि भी इस समय ऐसे है, हमारे में कोई सभ्यता नहीं थी। सभ्यता वालों की महिमा गाते थे, माना देवी देवताओं की। कहते थे हम निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं प्रभु। बल कितने भी बड़े आदमी आते हैं, फील करते हैं कि हम रचयिता बाप रचना के आदि मध्य अंत को नहीं जानते हैं, फिर वह किस काम के। तुम भी कुछ काम के नहीं थे। अब तुम समझते हो बाप की कमाल है, बाप विश्व का मालिक बनाते हैं तो राजाई हमसे कोई भी छीन नहीं सकता है, जरा भी कोई विघ्न डाल ना सके। क्या से हम क्या बनते हैं। तो ऐसे बाप की श्रीमत पर जरूर चलना चाहिए। भल दुनिया में कितनी गलानी हंगामे आदि होते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। पाँच हजार वर्ष पहले भी हुआ था, शास्त्रों में भी है। बच्चों को बताया है यह जो भक्ति मार्ग के शास्त्र हैं वह फिर भक्ति मार्ग में पढ़ेंगे। इस समय तुम ज्ञान से सुख धाम में जाते हो, उसके लिए पूरा पुरुषार्थ करना चाहिए। जितना अब पुरुषार्थ करेंगे उतना कल्प कल्प होगा। अपने अंदर जांच करनी है कहाँ तक हम ऊंच पद पाएंगे। यह तो हर एक स्टूडेंट समझ सकते हैं कि हम कितना अच्छा पढ़ेंगे उतना ही ऊंच पद पाएंगे। बाबा कहते जो जितना अच्छा पुरुषार्थ करेगा, पढ़ाई पढ़ेगा, उतना ही ऊंच पद पाएगा।
यह हमसे होशियार है, हम भी होशियार बने। व्यापारियों में भी ऐसे होता है, मैं इनसे ऊपर जाऊं यानी होशियार बनूं। बाबा कहते अल्पकाल सुख के लिए मेहनत करते हैं। बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों, मैं तुम्हारा कितना बड़ा बाप हूँ। साकारी बाप भी है तो निराकारी भी है, दोनों इकट्ठे हैं। दोनों मिलकर कहते हैं मीठे बच्चे, अब तुम बेहद की पढ़ाई को समझ गए हो और तो कोई जानते ही नहीं। पहली बात तो हमको पढ़ाने वाला कौन, भगवान क्या पढ़ाते हैं? बाबा कहते अपने आप से पूछना है कि हमको पढ़ाने वाला कौन और भगवान क्या पढ़ाते हैं। राजयोग, तुम राज ऋषि हो, वह हठ योगी है, वे भी है ऋषि परंतु हद के। वह कहते हैं हमने घर बार छोड़ा है, यह कोई अच्छा काम किया है क्या? तुम घर बार तब छोड़ते हो जब तुमको विकारों के लिए तंग करते हैं। उनको क्या तंगी हुई? तुमको मार पड़ी तब तुम भागी हो। एक एक से पूछो, कुमारियों ने, स्त्रियों ने कितनी मार खाई है तब चली आई। शुरू में कितने आए? यहाँ मिलता था ज्ञान अमृत, तो चिट्ठी ले आई कि हम ज्ञान अमृत पीने ओम राधे के पास जा रहे हैं। यह विकार पर झगड़ा हंगामा शुरू से चलता आ रहा है। बंद तब होगा जब आसुरी दुनिया का विनाश होगा, फिर आधा कल्प के लिए बंद हो जाएगा। अभी तुम बच्चे बेहद के बाप से प्रालब्ध लेते हो। बेहद का बाप सबको बेहद की प्रालब्ध देते हैं। हद का बाप हद की प्रालब्ध देते हैं, वह भी सिर्फ बच्चे को ही वर्षा मिलता है। यहाँ बाबा कहते हैं तुम बच्ची हो या बच्चा, दोनों वर्षे के हकदार हैं। लौकिक में बाबा कहते हद की दुनिया में क्या होता है, लड़के को प्रॉपर्टी मिलती है लेकिन लड़की को नहीं मिलती है। लेकिन यहाँ बाबा कहते बच्चा हो चाहे बच्ची हो, दोनों वर्षे के हकदार हैं। उस लौकिक बाप के पास भेद रहता, सिर्फ बच्चे को वारिस बनाते हैं, स्त्री को हाफ पार्टनर कहते हैं, परंतु उनको भी हिस्सा देते नहीं हैं, बच्चा ही संभाल लेते हैं। बाप का बच्चों से मोह रहता है, यह बाप तो कायदे अनुसार सभी बच्चों को वर्षा देते हैं। यहाँ बच्चे व बच्ची के भेद का मालूम ही नहीं है। तुम कितने सुख का वर्षा बेहद के बाप से लेते हो, फिर भी पूरा पढ़ते नहीं, पढ़ाई को छोड़ देते हैं। बच्चियां लिखती हैं बाबा फलाने ने ब्लड से लिख कर दिया है, अब नहीं आता है। ब्लड से भी लिखते हैं, बाबा आप प्यार करो व ठुकराओ, हम आपको कभी छोड़ेंगे नहीं। परंतु परवरिश लेकर फिर भी चले जाते हैं। बाप ने समझाया है, यह सब ड्रामा है। कोई आश्चर्यवत भागंती होंगे, यहाँ बैठे हैं तो निश्चय है, ऐसे बेहद के बाप को हम कैसे छोड़ें। यह तो पढ़ाई भी है, गारंटी भी करते हैं हम साथ ले जाएंगे। सतयुग आदि में इतने सब मनुष्य नहीं थे, अभी तो बाबा कहते संगम पर सभी मनुष्य हैं। सतयुग में बहुत थोड़े होंगे, इतने सब धर्म वाले कोई भी नहीं रहेंगे। उसकी सारी तैयारी हो रही है। यह शरीर छोड़ शांति धाम चले जाएंगे। हिसाब किताब चुकतू कर जहाँ से आते हैं पाठ बजाने, वहाँ चले जाएंगे। वह तो होता है दो घंटे का नाटक और यह बेहद का नाटक है। तुम जानते हो हम उस घर के रहवासी हैं और है भी एक बाप के बच्चे। रहने का स्थान भी निर्वाण धाम है, वाणी से परे है। वहाँ आवाज होता नहीं, मनुष्य समझते हैं ब्रह्म में लीन हो जाते हैं। बाबा कहते हैं आत्मा अविनाशी है, उनका कभी विनाश हो ना सके। कितनी जीव आत्माएं हैं, अविनाशी आत्मा जीव द्वारा पार्ट बजाती है। सब आत्माएं ड्रामा के एक्टर हैं। रहने का स्थान ब्रह्मांड वह घर है। आत्मा अंडे मिसल दिखाई पड़ती है, वहाँ ब्रह्मांड में उनके रहने का स्थान है। हर एक बात को अच्छी रीति समझना है, नहीं समझते हैं तो आगे चलकर आपे ही समझ जाएंगे। अगर सुनते ही रहेंगे तो बाबा कहते छोड़ देंगे तो फिर कुछ भी समझ नहीं सकेंगे। तुम बच्चे जानते हो यह पुरानी दुनिया खत्म हो नई दुनिया स्थापन होती है। बाबा कहते हैं कल तुम विश्व के मालिक थे, अब फिर तुम विश्व के मालिक बनने आए हो। गीत भी है ना, बाबा हमको ऐसा मालिक बनाते हैं जो कोई हमसे छीन ना सके। आकाश जमीन आदि पर हमारा अधिकार माना कब्जा रहता है। इस दुनिया में देखो क्या क्या है, सब है मतलब के साथी। वहां तो ऐसे नहीं होगा, सतयुग में बाबा कहते ऐसा नहीं होगा। जैसे लौकिक बाप बच्चों को कहते हैं यह धन माल सब कुछ तुमको देकर जाते हैं। बाबा कहते हैं इनको अच्छी रीति संभालना। बेहद का बाप भी कहते हैं तुमको धन माल सब कुछ देते हैं। तुमने हमको बुलाया है पावन दुनिया में ले चलो तो जरूर पावन बनकर विश्व का मालिक बनाऊंगा।
बाप कितना युक्ति से समझाते हैं। इसका नाम भी है सहज ज्ञान और योग। सेकंड की बात है, सेकंड में मुक्ति, जीवन मुक्ति। तुम अब कितना दूरादेशी बुद्धि हो गए हो। यही चिंतन होता रहे कि हम बेहद के बाप द्वारा पढ़ रहे हैं, हम अपने लिए राज्य स्थापन कर रहे हैं, तो उसमें हम ऊंच पद क्यों ना पाएं, कम क्यों पाएं। राजधानी स्थापन होती है, उसमें भी मर्तबे होंगे ना, दास दासियां ढेर होंगे, वह भी बहुत सुख पाते हैं। हम्म, बाबा कहते साथ में महलों में रहेंगे, बच्चों आदि को संभालते होंगे, कितना सुखी होंगे। सिर्फ नाम है दास दासी, जो राजा रानी खाते वही दास दासियां भी खाते हैं। साथ में महलों में रहेंगे, बच्चों आदि को संभालते होंगे, कितना सुखी होंगे। सिर्फ नाम है दास दासी, जो राजा रानी खाते वही दास दासियां भी खाते हैं। प्रजा को तो नहीं मिलता है। दास दासियों का भी बहुत मान है, परंतु उसमें भी नंबरवार है। तुम बच्चे सारे विश्व के मालिक बनते हो। दास दासियां तो यहाँ भी राजाओं के पास होती हैं। प्रिंसेस की सब जब सभा लगती है, बाबा कहते हैं सतयुग में जब प्रिंस प्रिंसेस की सभा लगती है, आपस में मिलते हैं तो फुल श्रृंगार किए हुए ताज आदि सहित होते हैं। बाबा कहते फिर उनमें भी नंबरवार बड़ी शोभनिक सभा लगती है, उसमें रानियां नहीं बैठती हैं, वो पर्दे में रहती है। ये सब बातें बाप समझाते हैं। उनको तुम प्राण दाता भी कहते हो। हम्म, आज बाबा ने अपने आप को क्या कहा? प्राण दाता मना प्राण देने वाला, जीवदान देने वाला, हम्म, बाप को कहते हैं। घड़ी घड़ी शरीर छोड़ने से बचाने वाला। वहाँ मरने की चिंता नहीं होती है, यहाँ कितनी चिंता रहती है। थोड़ा कुछ होता तो बुलाएंगे डॉक्टर को कि कहाँ मर ना जाए। वहाँ डर की बात नहीं। हम्म, सतयुग में बाबा कहते काल नहीं खाता है, डर होता है कलयुग में। तुम काल पर जीत पाते हो तो कितना नशा रहना चाहिए। पढ़ाने वाले को याद करो तो भी याद की यात्रा हुई। बाप टीचर सतगुरु को याद करो तो भी ठीक है। जितना श्रीमत पर चलेंगे, मनसा वाचा कर्मणा पावन बनना है। बुद्धि में विकारी संकल्प भी ना आए, वह तब होगा जब भाई भाई समझेंगे। बहन भाई समझने से भी छीछी हो जाते हैं। सबसे अधिक धोखा देने वाली ये आंखें हैं, इसलिए बाप ने तीसरा नेत्र दिया है तो अपने को आत्मा समझ भाई भाई को देखो।
इसको कहा जाता है ज्ञान का तीसरा नेत्र। बहन भाई भी फेल होते हैं तो दूसरी युक्ति निकाली जाती है, अपने को भाई भाई समझो। बड़ी मेहनत है, सब्जेक्ट होती है ना, कोई बहुत डिफिकल्ट सब्जेक्ट होती है तो बाबा कहते यह पढ़ाई है, इसमें भी ऊंच सब्जेक्ट है। तुम किसी के भी नाम रूप में नहीं फंस सकते हो। बहुत बड़ा इम्तिहान है, विश्व का मालिक बनना है। मुख्य बात बाप कहते हैं भाई भाई समझो, तो बच्चों को इतना पुरुषार्थ करना चाहिए। परंतु चलते चलते कितने ट्रेटर भी बन पड़ते हैं। यहाँ भी ऐसे होता है। अच्छे अच्छे बच्चों को माया अपना बना लेती है। तब बाप कहते हैं मुझे फारगती भी दे देते हैं, डाइवोर्स भी देते हैं। फारकती बच्चे और बाप की होती है और डाइवोर्स स्त्री और पति का होता है। बाप कहते हैं हमको दोनों मिलते हैं। अच्छी अच्छी बच्चियां भी डाइवोर्स दे जाकर रावण की बन जाती हैं। वंडरफुल खेल है ना। माया क्या नहीं कर देती है। बाबा कहते हैं माया बड़ी कड़ी है। गायन है गज को ग्राह ने खाया। बहुत गफलत कर बैठते हैं, बाप से बेअदबी करते हैं तो माया कच्चा खा लेती है। माया ऐसी है जो कोई कोई को एकदम पकड़ लेती है। अच्छा, बच्चों को कितना सुनाएं? बाबा पूरी मुरली सुनाकर कहते हैं अब बच्चों को कितना सुनाएं, कितना सुनाऊं। मुख्य बात है अलफ को याद करना, माना अलफ माना शिव बाबा को याद करना। मुसलमान भी कहते हैं सवेरे उठकर अलफ को याद करो, माना अल्लाह को याद करो। यह वेला सोने की नहीं है। इस उपाय से ही विक्रम विनाश होते हैं और कोई उपाय नहीं। बाप तुम बच्चों के साथ कितना वफादार है, कभी तुमको छोड़ेंगे नहीं। आए ही हैं सुधार कर साथ ले जाने। याद की यात्रा से ही तुम सतो प्रधान होंगे, उस तरफ जमा होता जाएगा। बाबा कहते हैं अपना चोपड़ा रखो, कितना याद करते हैं, कितनी सर्विस करते हैं। व्यापारी लोग घाटा देखते हैं तो खबरदार रहते हैं, घाटा नहीं डालना चाहिए। कल्प कल्पांतर का घाटा पड़ जाता है। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादाजी को दिल व जान सिक व प्रेम से याद प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते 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 जी। फिर बाबा ने धारणा के लिए मुख्य सार में आज बाबा ने कौन कौन सी बात पक्की कराई? तो बाबा कहते मनसा वाचा कर्मणा पावन बनना है, बुद्धि में विकारी संकल्प भी ना आए, इसके लिए आत्मा भाई भाई हूँ यह अभ्यास करना है, किसी के नाम रूप में नहीं फंसना है। दूसरी पॉइंट है, जैसे बाप वफादार है, बच्चों को सुधार कर साथ ले जाते हैं, ऐसे वफादार रहना है, कभी भी फारगती या डाइवोर्स नहीं देना है। आज का वरदान है, सदा हल्के बन बाप के नयनों में समाने वाले सहज योगी भव। आज बाबा ने कहा, संगम युग पर जो खुशियों की खान मिलती है वह और किसी युग में नहीं मिल सकती। इस समय बाप और बच्चों का मिलन है, वर्षा है, वरदान है। वर्षा अर्थात वरदान दोनों में मेहनत नहीं होती, इसलिए आपका टाइटल ही है सहज योगी। बाप दादा बच्चों की देख नहीं सकते, कहते हैं बच्चे अपने सब बोझ बाप को देकर खुद हल्के हो जाओ। इतने हल्के बनो जो बाप अपने नयनों पर बिठाकर साथ ले जाए। हम्म, बाबा कहते इतने हल्के बनो जो बाप अपने नयनों पर बिठाकर साथ ले जाए। बाप से स्नेह की निशानी है सदा हल्के बन, बाप की नज़रों में समा जाना। स्लोगन है आज का, नेगेटिव सोचने का रास्ता बंद कर दो तो सफलता स्वरूप बन जाएंगे। नेगेटिव सोचने का रास्ता बंद कर दो तो सफलता स्वरूप बन जाएंगे। ओम शांति।